गुद इवनिंग फ्रेंड्स बडो को पैरी पॉराच छोटो को हलो अगर आप हमारे वीडियो पे नए हैं तो हमारे वीडियो को और वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए यह देखिया हमारे यहां का मौसम यह हमारे यहां का तालाव हाल फलाल में हमारे यहां के तालाव की खुदाई हुई है और कल हमारे यहां हुई है जवर्दस्ट बारिस्ट चलो अब हम लोग चलते हैं अपने खेट की तरफ देखते हैं अपनी फेका वाली धान का हाल कैसी द देखिए यह देखिए दूर से, ग्रीन देखने लगी है, हरा केट देखने लगा है पूरा, और पास से चल के देखते हैं, क्या हाल है, यह देखिए कल की बारस, पहली मौसाम की पहली बारस वो भी इतने तेज है, हमारे यहां तालाप का यह सुन्दरी करन हुआ है, यह यह देखिए किसान भाईयों, कल हुई यह बारस, यह देखिए अपने खेट का हाल, यह देखिए धान यहां भी उक आई है, जो दूसरे दिन बुबी थी, चलो आप लोगों को पहले दिन वाली धान दखाते हैं, कितनी बड़ी हो गई है, यह देखिए, ग्रीन री तो आ गई है थेट में, हरा देखने लगाया थेट, देखिए यह वाली धान भी दूसरे दिन की है, यह वाला किल्ला और वो वाला, वो वाला, वो वाला और यह वाला, यह सब दूसरे दिन वाले हैं, और वो साइड वाले चार किल्ले, वो हैं पहले, लोग धान देखिए, कितनी बड़िया जमने सनाया है, यह देखिए पहले दिन वाली, यह रही पहले दिन वाली, यह चारों किल्ले पहले, पहले दिन के बुगे हुए हैं, इन में काफी बड़ी भी होगती हैं, ग्रीन दिखने लगी है, खेत हरा दिखने लगा है, कुछ-कुछ खर्पतवार भी दिखने लगे हैं खेत में, किसान वाईयों, इसमें हम लोग खर्पतवार ना सक लगाएंगे, कुछ दिन बात, जब यह धान बड़ी-बड़ी हो जाएगी थोड़ी, करीब-करीब 8-8 इंच की लगवक धान हो जा खर्पतवार ना सक लगाने के बाद खेत भरना पड़ता है, ताकि धान न डूबे और धान खराना, यह देखिए हमाएं हाँ, कल बारे सुई है, चलो आप लोगों को अगर वीडियो अच्छा लगा हो, तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और बेल आइकन को प्रेस कीज सब्सक्राइब कीजिए, और हमारे चैनल पे व्यूज ज्यादा आ रहे हैं, सब्सक्राइब और लाइक कमा रहे हैं, तो ज्यादा ज्यादा सब्सक्राइब कीजिए, धन्यवार, सभी किसान भाईयों को मेरी तरफ से, सुब्ध दिन हो,